सभी को लगता है कि हमारे पास इतना पैसा हो कि घर गाड़ी ऐशो आराम जितना चाहे उतना मिल जाए, हमें कभी किसी प्रकार की कमी ना हो। पर एक बात सोचो, क्या पैसा मिलने से कोई सुखी हो जाता है? अगर पैसा मिलने से कोई सुखी हो जाता तो आज जितने भी टॉप टेन अमीर लोग हैं वो अपना काम बंद करके कहीं एकांत में सुखपूर्वक बिना किसी टेंशन के रहने और खाने लग जाते। पर ऐसा नहीं है, जिसके पास जितना पैसा उतनी ही टेंशन बनी रहती है। वो अपने पैसे से और पैसा बनाना चाहते हैं और उसी के चक्कर में पूरा जीवन टेंशन में ही बिता देते हैं। वह कभी भी उस पैसे का भोग कर ही नहीं पाते। ज़्यादा धनवान होना तभी सार्थक है जब उस धन का आप भोग कर सको, वो भी बिना किसी परेशानी के। पर यह होता कहाँ है? लोगों के पास इतनी धन दौलत है कि उसकी सात पीढ़ी घर बैठे सुखपूर्वक खा पी करके जीवन व्यतीत कर सकता है, परंतु फिर भी वह खुद कभी सुख चैन से नहीं रह पाता और पैसे के लोभ में अपना जीवन व्यतीत कर देता है। इस संसार में सुखी वही है जिसके जीवन में संतुष्टि है, जो थोड़ा पाकर के भी सुखपूर्वक बिना किसी मानसिक तनाव अपने कर्तव्य का निर्वहन करते हुए जीवन जी रहा है। परंतु संतुष्टि सबको होती कहाँ है? इसके लिए मैं आपको एक बात बताता हूँ। जीवन में यदि संतुष्ट रहना है तो हमेशा अपने से कम छोटे स्तर वाले लोगों को देखो। जैसे आपके पास रहने के लिए एक पक्का मकान है, हो सकता है एक गाड़ी भी हो, पर कभी न कभी आपने उन झोपड़पट्टी में रहने वाले लोगों को भी ज़रूर देखा होगा जिनको खाने के लिए ठीक से दो समय की रोटी भी नहीं मिल पाती है। ज़रा सोच करके देखो, भगवान की कृपा से आप उनसे कितने बेहतर हो जो रहने के साथ साथ खाने पीने के लिए आपको सब कुछ मिल रहा है। कहीं आप उस जगह पर होते तो क्या होता। मुझे एक बात याद आती है, एक आदमी था, उसका एक पैर दूसरे पैर की अपेक्षा काफ़ी ज़्यादा बड़ा था और उसको अपने पैरों में जूता पहनने के लिए अलग से ऑर्डर देना पड़ता था। एक दिन वह किसी सोनी की दुकान में आभूषण इत्यादि खरीदने के लिए गया। दुकान में अंदर जाने से पहले उसने अपने जूते बाहर खोल दिए और अंदर जाकर के आभूषण खरीदने लगा। खरीदारी करने के बाद जब वह बाहर निकला तो संयोग से किसी महानुभाव व्यक्ति ने उसके जूतों को पार कर दिया, अर्थात उसे चुरा लिया। उस व्यक्ति ने जब देखा कि उसके जूते किसी ने चुरा लिए हैं तो उसे बहुत गुस्सा आया और ज़ोर ज़ोर से भगवान को कोसने लगा। एक तो भगवान ने मेरे पैर ऐसे बना दिए कि मेरे नाप के कहीं जूते नहीं मिल पाते, और दूसरी तरफ इन जूतों को भी किसी ने चुरा लिया। अब मैं क्या करूँ? मुझे तो नंगे पैर ही जाना पड़ेगा और बाहर इतनी धूप है कि मेरे तो पैर ही जल जाएंगे। कितना निर्दयी है ये भगवान।
उसके इस प्रकार कहते हुए ही संयोग से वहीं पर एक लंगड़ा व्यक्ति घसीटते हुए जा रहा था। उसको देख करके उस व्यक्ति के मन में विचार आने लगे, देखो तो बेचारा इतनी चिलचिलाती धूप में ये कैसे घसीटते हुए जा रहा है। भला है उस भगवान का जिसने मुझे चलने के लिए सही सलामत दो पैर तो दिए हैं। भले ही एक बड़ा है तो क्या हुआ, मैं अपने इन पैरों से चल तो सकता हूँ। तुरंत भगवान को धन्यवाद देने लगा। कहाँ तो पहले कोस रहा था, पर जब उसने अपने से नीचे जीवन जीने वाले उस लंगड़े को देखा तो उसके मन में संतोष हो गया। एक बात याद रखना मित्रों, जितना अपने से नीचे स्तर में जीवन जीने वाले लोगों को देखोगे ना, तुम्हें अपने आप में संतुष्टि ही मिलेगी, और जितना अपने से ऊपर जीने वाले लोगों को देखोगे उतना ही तुम्हें मानसिक तनाव होगा। इसलिए जीवन में संतोष पाकर के ही कोई व्यक्ति सुखी रह सकता है, अन्यथा बहुत ज़्यादा धन दौलत पाने वाले लोग भी कभी सुखी नहीं रह पाते हैं। मित्रों, कैसी लगी यह जानकारी? यदि यह जानकारी आपको महत्वपूर्ण लगी हो तो कृपया हमारे इस वीडियो को लाइक और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। जय माता रानी की।